मैं अब राजीव का रुख कर रही हूँ। राजीव, जरा मैं आपसे समझना चाहूँगी इतिहास क्या रहा, कौन सी पार्टी पक्ष में रही, विपक्ष में रही, ये तो प्रभाकर ने बता दिया, लेकिन अब जो ये पेंडोरा बॉक्स जिस तरह से प्रभाकर कह रहे हैं, अगर ये खुल गया तो और कितने सवाल और कितना हंगामा होगा। शायद यही डर है कि इसीलिए हर राजनीतिक दल जो सत्ता में होता है, जो राष्ट्रीय पार्टी सत्ता में होती है, वो कहीं ना कहीं इसके विपक्ष में चली जाती है, वो इसका विरोध करती नजर आती है। लेकिन इस बार वर्तमान स्थिति को देखते हुए जो बीजेपी का जो हिंदुत्व का जो ये कार्ड है, इसकी जो काट करने की कोशिश तमाम जो विपक्षी गठबंधन ने ये जाति ब्रह्मास्त्र चलाकर की है, किस तरह से आप इसको देख रहे हैं?
देखिए पूजा, <clears throat> हिंदुस्तान की सियासत के पिछले तीन दशक जाति और धर्म से प्रभावित रहे हैं और यही एक कार्ड, यही दोनों कार्ड अलग-अलग समय पर चले गए हैं, जाति और धर्म का। और इनके जो वोटर हैं, जैसे आज चंद्रयान तीन की बात हो रही है चाँद की सतह पर जाने की, तो जो धर्म और जाति के वोटर हैं उनको थाली में रख करके पार्टियाँ चाँद दिखाती हैं और वो वोटर थाली में ही चाँद देखते देखते सो जाता है, उसी नशे में रहता है कि वो चाँद देख रहा है। तो ये ये भी उसी तरह का प्रयास है जातिगत जनगणना भी। आ, मैं आपको बताऊँ, 2011 में मनमोहन सरकार, मनमोहन सिंह सरकार के कार्यकाल में जातिगत जनगणना के आंकड़े लिए गए थे, लेकिन वो सार्वजनिक नहीं हुए।
हम्म।
सत्ताधारी दल कोई भी आ, ये जहमत उठाना नहीं चाहता कि जातिगत आधार पर जो आंकड़े हैं उसको सार्वजनिक किया जाए। इंटरेस्टिंग बात आपको ये भी बता दूँ कि लोकसभा में गोपीनाथ मुंडे, जो कि भारतीय जनता पार्टी के एक कद्दावर नेता थे और पिछड़े वर्ग से आते थे, लोकसभा में मनमोहन सरकार के समय गोपीनाथ मुंडे ने जातिगत जनगणना की आ, मांग की थी और आंकड़ों को सार्वजनिक करने की बात भी कही थी, लेकिन कांग्रेस सरकार ने ऐसा नहीं किया। और अगर आप बेंगलोर की इंडिया बैठक को देखेंगे तो वहां जो सर्वसम्मति से प्रस्ताव पास हुआ तो इंडिया के सारे विपक्षी गठबंधन दल के नेताओं ने इस बात पर सर्वसम्मति जाहिर की कि जातिगत जनगणना होनी चाहिए और उसके आंकड़े सामने आने चाहिए। इस तरह की पहल जब नीतीश अगर बिहार की राजनीति में करें तो तेजस्वी ने सबसे पहले ये मामला उठाया था और नीतीश सरकार ने जब इसके लिए मुलाकात की थी और ये फैसला लिया था तब बीजेपी के साथ वो थे।
हम्म।
उस समय भारतीय जनता पार्टी ने वहां पर कोई विरोध भी नहीं किया था। बिहार में जातिगत सर्वेक्षण हो रहा है और केंद्र सरकार ने ऐन वक्त पर सुप्रीम कोर्ट में जो दखल दिया है उससे ये पता चलता है कि केंद्र सरकार इस आंकड़े को सार्वजनिक करने के खिलाफ है। अब सवाल यह है कि जो सत्ताधारी दल है, उसमें मैं कांग्रेस बीजेपी नहीं कहता, सत्ताधारी दल के लिए ये समस्या इसलिए है कि ये जो आंकड़े आएंगे इसी आधार पर फिर सरकारी नौकरियों में आरक्षण, सीटों पर आरक्षण और तमाम ऐसी बातें होंगी। देखिए, भारत की जो राजनीति मैंने आपको कहा, तो अगर जातिगत जनगणना का मामला तूल पकड़ता है तो धर्म की राजनीति कमजोर होती है, क्योंकि जिसे आप हिंदुत्व की राजनीति कहते हैं, दरअसल वो ब्राह्मणत्व है और दरअसल वो जो वर्णवादी व्यवस्था, मनुवादी व्यवस्था जिसको कहते हैं, वो है।
हम्म।
जब आप हिंदुत्व की बात करते हैं तो एक मेजॉरिटी जो जाति जाति हजारों सालों से हिंदुत्व के नाम पर पीछे रही है, हजारों सालों से, जिनको मंदिरों में प्रवेश नहीं दिया गया, जिनको जाति में पैदा होने की वजह से उनके कार्य निश्चित कर दिए गए, तब वो लोग लोकतंत्र भारत के आज़ाद होने के बाद जब एक हर व्यक्ति का मत बराबर है, तब वो ये मांग करते हैं कि जिसकी संख्या जितनी, जिसकी संख्या जिसकी जितना संख्या भारी उसकी उतनी हिस्सेदारी। इस तरह का नारा सबसे पहले कांशीराम ने दिया था। तो जनसंख्या के आधार पर अगर वोटों की ताकत है और वोटों में हम ज्यादा हैं तो फिर हमारी बात को सुनी जानी चाहिए। लेकिन हिंदुत्व की राजनीति में जाति व्यवस्था बिल्कुल नहीं आती। हिंदू आता है जो धर्म से हिंदू है, कर्म से हिंदू है, हिंदुस्तान में पैदा हुआ है। ये फिलॉसफी, ये नैरेटिव सेट किया जाता है कि सारे हिंदुओं के पक्ष एक हैं और जो दूसरे लोग हैं, हालांकि उनको भी ये कहा जाता है कि वो हिंदू ही हैं, कन्वर्ट हुए हैं और ये सही भी है, लेकिन उनको भी इसी में शामिल करने की बात होती है। और दूसरी विचारधारा जो जाति की आती है वो कहती है कि नहीं, हिंदुत्व की राजनीति जाति के खिलाफ है, सामाजिक न्याय के खिलाफ है। और यही जो दो लड़ाई है पिछले तीन दशकों से होती रही है, कभी धर्म की लड़ाई, धर्म की का कार्ड चला है, कभी जाति का कार्ड चला है। इन दिनों धर्म में इतनी ओतप्रोत हिंदुस्तान की राजनीति है कि जाति का कार्ड खेलने वालों के लिए जातिगत जनगणना उन्हें बादशाह या इक्का नजर आता है।
बिल्कुल, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं राजीव, और जिस तरह से आपने ये जातिगत जनगणना किसके लिए जरूरी है और किसके लिए सियासी मजबूरी, जिस तरह से आपने समझाया है, अब आगे इसी।